कि यह जी हमारा गोबी का जो यहां पर आप देख सकते हैं यह प्लॉट है और इसमें गोबी पूरी तरह से तयार है फूल गोदी को इसको तयार किया गया है आपको मैं दिखाता हूं यह देखिए फूल बिल्कुल कच्चा एक दम जहनार है यह है इसका औरिजनल रंग कलर यह देखिए इसमें किसी तरह का कोई अभी फिलहाल कोई बेमारी नहीं लगी है और पत्तों का आप कलर देख सकते हैं बहुत अच्छा है यह पूरा प्लॉट ही बहुत ही है त्यार हो गया है यह देखिए बहुत ही अच्छी क्वालिटी और वराइटी है अधीं बिल्कुल हारा प्याज है आप इसको गूंदली कह सकते हैं कई जगें इसे गूंदली का जाता है लेकिन हमारे यहां कच्छा प्याज भी बोलते हैं अभी प्याज से पहले ये जो है आता है और गूंदली के रूप में इसे बेचा जाता है इस समय इसका जो रेट है वो 25 से 30 रुपे रेती किलोग्राम के हिसाब से जो है मार के प्रमंदी मात को मिल जाएगा बहुत ही बढ़िया जो है प्लाट है इसी तरह का बिमारी इसमें अभी तक नहीं आई है कि जो है ये फोटारा ले चुकी है काफी अच्छी ग्रोव करेंगी ये फूड इसमें लग चल चुकी है यह दिखिये का फी अच्छी ग्रोव करने वाले मेती मेथी का जो छिड़काव वाली मेथी है इसलिए आप देख सकते हैं कैसा है कॉमेंट करके जुरूर बताईएगा कि किस तरह से जो है ये ग्रोव करेगी और कैसा है फिल हाल ये करीबन साथ दिन की हुई है उगने के बाद ये साथवां दिन है और देखते हैं क्या बनता है कि क्वालिटी अच्छी है और गोबर की खाथ काफी इसमें डाली हुई है वर्मी कंपोस्ट भी इसमें दिया गया है वेस्टी कंपोजर जो है वह अब की बार इसमें इसमें इस्तमाल काफी ज्यादा हो गया है तो देखते हैं उसका कोई असार आता है कि नहीं आता लेकिन अभी फिल हाल जो है बड़ा अच्छा है ये प्लॉट देने वाद दोस्तों लो खिल हम चाल श्र जोस्तों लोगा ये प्लोग भ्लोग ये लेता है जो भी प्लोगा है ये विल दोस्तों लोगा ये प्लिपक्तू